नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। आज आपके साथ मैं चर्चा करूंगी दो खबरों पर। दोनों खबरें बिल्कुल अलग-अलग दुनिया की कहानी कहती हैं, हैं दोनों भारत की ही। पहली खबर जिसमें कई चेहरे हैं, पहला चेहरा श्रीकांत त्यागी। जी हाँ, वही श्रीकांत त्यागी जिनका वीडियो बहुत वायरल हुआ कि किस तरह से वह एक महिला के साथ, एक संभ्रांत सोसाइटी में रहने वाली महिला, Noida की ग्रैंड ओमेक्स सोसाइटी में रहने वाली महिला के साथ किस तरह से सरेआम बदतमीजी करते हैं, गाली गलौज करते हैं, धमकाते हैं। बहुत हाई प्रोफाइल आदमी है ये। और जब हम आपसे बात कर रहे हैं उस समय कम से कम एक डेवलपमेंट ये हुआ है कि इस सोसाइटी में उनका जो फ्लैट है वहां पे जो इन्होंने इंक्रोचमेंट किया उसको ढहाने के लिए योगी सरकार ने बुलडोजर भेज दिया। बुलडोजर से वह इंक्रोचमेंट गिराया जा रहा है ताकि जो गुस्सा वहां पर लोगों में था वह थोड़ा सा शांत हो सके। लेकिन आज की तारीख तक Noida पुलिस, उत्तर प्रदेश पुलिस इस शख्स को गिरफ्तार नहीं कर पाई है।
तो सांसद जी आए थे, 48 घंटे का समय देकर गए थे कि 48 घंटे के अंदर अंदर वो जेल की अंदर होगा, लेकिन अभी वो कहाँ है, उसकी लोकेशन तक ट्रेस हो रही है इधर उधर, लेकिन वो पकड़ा क्यों नहीं जा रहा है?
जी। मैं एक जानकारी, एक, एक, जा, एक जानकारी और दे दूं, उसने कल जो है मीठा नहीं खाएंगे?
नहीं भैया, हम मीठा नहीं खाएंगे। नहीं, हम मीठा नहीं खाएंगे।
ये देखिए मीठा लेकर आए हैं, लेकिन हाँ।
किस बात की खुशी, किस बात की खुशी बताओ?
आइए इसी बारे में मंगाया था आरडब्ल्यू की तरफ से।
नहीं, वो तो हो गया, अभी तो बहुत कुछ रह रहा है, अभी बहुत कुछ है, ये बहुत कुछ है, अभी तो एबीसीडी पहुंचा है, अभी तो जड़ तक जाना है,
जड़ तक जाना है। लेकिन एक चीज है जो श्रीकांत त्यागी ने बताया परसों आरडब्ल्यूए को जो अपना, अ, बैलेंस था वो भी दिया है। मेरे पास उसकी रिसिप्ट आई है, 1 लाख रुपए से ज्यादा का उसने बैलेंस जो है आरडब्ल्यूए को दिया है, सोसाइटी का बैलेंस।
वो आरडब्ल्यू को 1 लाख क्यों दिया, हर, हर महीने क्यों जमा नहीं किया गया? तो कोई तो दादागिरी थी।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
पौधे कैसे अंदर आ गए?
हाँ, हाँ।
हम तो पौधे नहीं ला सकते, एक आम नागरिक ये काम नहीं कर सकता, हर किसी के बस का नहीं है। तो रात में पौधे आए किसकी मर्जी से आए?
रात को कुछ गुंडे भी आए थे यहाँ पर।
कल रात 15 लोग घुसे हैं, जिसमें से कुछ गिरफ्तार कर ले गए और उसमें से कुछ BJP के नेता हैं।
अच्छा।
जी हाँ, Mahesh Sharma के साथ उनकी फोटो आप देखिए, ये भूपेंद्र त्यागी हैं, ये तुम्हारे मोदी नगर के हैं।
जी।
एक और लड़का है, वो लड़के की उम्र भी ज्यादा नहीं, कोई तकरीबन 23 साल का होगा, वो भी Mahesh Sharma जी के साथ है फोटो में, आप देखिए।
यहाँ हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि इस पूरे मामले में जिस तरह से भाजपा के खिलाफ उसका जो कोर सपोर्टर है, जो मध्यम वर्ग, जो उच्च मध्यम वर्ग है, जब वह नाराज हुआ, उसकी भनक जब मिली, सबसे बड़ा टेस्ट केस ये हुआ कि भाजपा के सांसद, जो इस इलाके से भाजपा के सांसद हैं, Gautama Buddha नगर से डॉक्टर Mahesh Sharma, वह पहुंचे तो जिस तरह से वहां के निवासियों ने उन्हें घेरा, उससे एक बात बहुत साफ हो गई कि अगर त्वरित कार्रवाई नहीं हुई इस शख्स पर, तब गुस्सा दूसरे स्तर पर जा सकता है। लेकिन आप देखिए कि जो कानून का राज है उत्तर प्रदेश और Noida में, वो क्या जबरदस्त है। यहाँ पर Mahesh Sharma मिलकर निकलते हैं, आश्वासन देते हैं और कुछ ही घंटे बाद त्यागी के गुंडे, श्रीकांत त्यागी के गुंडे इसी अपार्टमेंट में, इसी सोसाइटी में पहुंचते हैं और वे दबाव बनाने की कोशिश करते हैं। हर एक व्यक्ति से पूछते हैं कि वह महिला कहाँ रहती है जिसने शिकायत दर्ज कराई, और फिर मामला तूल पकड़ता है, सोशल मीडिया पे हंगामा होता है। Mahesh Sharma दोबारा पहुंचते हैं और देखिए उनके शब्द।
पूछिए उनके कमिश्नर से, मैंने जब लव कुमार को फोन किया, जब रणविजय को, तब यहाँ पुलिस आई है। मेरे जिलाध्यक्ष हम यहाँ पर हैं, हमें शर्मिंदगी महसूस हो रही है ये कहते हुए हमारी सरकार। पता करिए उनसे कि पंद्रह लड़के कैसे इस सोसाइटी में अवनीश अवस्थी की देखे गए। इससे बड़ी शर्म की बात नहीं हो सकती।
वह कहते हैं, हमें शर्मिंदगी महसूस हो रही है कि यहाँ हमारी सरकार है। भाजपा का सांसद योगी सरकार के लिए बोल रहा है, क्योंकि तब तक यह पूरा का पूरा शख्स गायब है और इसकी गुंडागर्दी पूरे ढंग से छाई हुई है। यह सवाल सिर्फ बुलडोजर का नहीं है, सवाल बुलडोजर से बड़ा है, क्योंकि एक बात बहुत साफ है कि बुलडोजर चलाना फेस सेविंग एक्सरसाइज के तहत योगी सरकार ने किया। सवाल सबसे बड़ा यह है कि यह शख्स जो खुद को भाजपा का एक नेता बताता है, यह शख्स जो खुद को सोशल प्रोफाइल में जिसके पास भाजपा अध्यक्ष से लेकर तमाम लोगों के साथ, सबके साथ इसकी फोटो है, आखिर वो अपने इसी दबदबे के आधार पर एक महिला को डराता है, धमकाता है, गाली गलौज करता है और उसे पता होता है कि उसके खिलाफ कोई ठोस कार्रवाई नहीं होगी, जो अभी तक नहीं हुई। सवाल सिर्फ यहां श्रीकांत त्यागी का नहीं है। अब इस दूसरे शख्स की तस्वीर देखिए, यह वीडियो भी सोशल मीडिया पे चल रहा है। यह बरेली से आया है। यहां पर भाजपा नेता जितेंद्र रस्तोगी एक महिला और उसकी बेटी के साथ बदसलूकी करते हैं, पिटाई करते हैं, सब कुछ कैमरे पर कैद होता है। अब यह देखिए, यह तस्वीर है राकेश सचान की। यह कोई ऐरे गहरे नेता नहीं है, यह योगी सरकार में मंत्री हैं और इन मंत्री के खिलाफ एक पुराने मामले में जब अदालत इन्हें दोषी करार देती है, तब यह क्या करते हैं कि वो पूरी की पूरी फाइल लेकर ही गायब हो जाते हैं।
ऐसा अनूठा मामला सिर्फ उत्तर प्रदेश और भारत में हो सकता है कि जहां एक मंत्री जिसे कायदा कानून किस तरह से लागू होना है, किस तरह से सरकार चलानी है, इसकी जिम्मेदारी है, जब उनके ऊपर केस फाइनल होता है, उन्हें दोषी करार दिया जाता है, तब वह अपनी ही केस की फाइल लेकर भाग जाते हैं। हालांकि बाद में साफ सफाई चलती रहती है, वह भी बयान देते हैं कि ऐसा नहीं है और वैसा नहीं है, लेकिन उनकी पूरी की पूरी जो हरकत है वह सबके सामने दर्ज होती है। दोस्तों, अब हम चलेंगे अपने कार्यक्रम के दूसरे पड़ाव की तरफ। यहाँ पर मैं आपको मिलवाऊंगी एक अनूठी यात्रा से जो शायद इन 75 सालों में कभी कहीं नहीं हुई होगी। आप सोचिए कि एक एक करके एक एक सिक्का जुटाकर 20 लाख से अधिक सिक्के जुटाए गए। और सिर्फ इतना ही नहीं, एक अनूठा सिक्का भी बनाया गया। वह सिक्का 1000 किलो का है। एक तरफ उसमें बाबा साहब भीमराव अंबेडकर हैं और दूसरी तरफ Gautama Buddha. और मकसद है बहुत साफ, इस देश को छुआछूत, अनटचेबिलिटी से मुक्त करना। और यह सब कुछ तैयार जनता ने अपने पैसों से, अपने कंट्रीब्यूशन से किया। यह यात्रा शुरू हुई गुजरात से और इस समय हरियाणा रेवाड़ी में इसे रोक दिया गया है। दरअसल ये लोग आना चाहते हैं दिल्ली और देना चाहते हैं इस सिक्के को राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री को, देश की सरकार को, यह कहते हुए कि आपकी नज़र में दलित हमेशा सरकार से कुछ लेने वाले हैं, लेकिन हम यह इतिहास में दर्ज कराना चाहते हैं कि जब मोदी सरकार नई संसद बना रही है, उस संसद में 1000 किलो का सिक्का दलितों और पिछड़ों ने इस संसद को भेंट किया। एक एक सिक्का जोड़कर 20 लाख से अधिक सिक्के देश की संसद के निर्माण में कंट्रीब्यूट करने के लिए ये लोग दो ट्रकों में सिक्के भर के लाए हैं। है ना कितना हैरत अंगेज कि आज के दौर में जहां इतनी नफरत है, जहां पर दलित और पिछड़ों के खिलाफ अत्याचार भयानक रूप से बढ़ा हुआ है, वहां पर यह यात्रा चलती है। आइए चलते हैं रेवाड़ी, जहां मार्टिन मैकवान तकरीबन 400 लोगों के साथ रुके हुए हैं। पुलिस ने उन्हें रोक दिया है कि वह आगे किस तरह से ले जाएंगे। और साथ ही साथ चलते हैं अंबेडकर भवन दिल्ली में, जहां इस यात्रा के स्वागत के लिए हजारों की तादाद में लोग जुटे हुए हैं।
तो गुजरात में एक ट्रेडिशन है एक हजार साल पुराना कि पाटन नाम का स्टेट में Meghmaya was a Dalit youth was beheaded क्योंकि तालाब में पानी नहीं आ रहा था।
तो मेघमाया ने बोला कि मैं मेरा बलिदान लेने के लिए तैयार हूँ, प्रोवाइडेड आप अनटचेबिलिटी दूर कर दो। मेरा समाज कल से गले में कुल्लड़ नहीं लगाएगा, पीछे झाड़ू नहीं लगाएगा। अब <clears throat> लोग पढ़े लिखे नहीं थे तो उन्होंने इतिहास अपने कस्टम्स में, कल्चर में शामिल कर लिया है। तो जब भी नया घर बनता है तो उसके नींव में, उसके फाउंडेशन में एक सिक्का रखा जाता है मेघमाया की याद में। तो तभी ये चल रहा था देश में कि नया संसद भवन बन रहा है बीस हजार करोड़ की लागत से। तो लोग चिल्ला रहे थे, बोल रहे थे कोरोना की वजह से हजारों लोग मर गए हैं, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गया है, बच्चे भूखे मर रहे हैं। तो सरकार बोल रहे नहीं हम तो करेंगे ही करेंगे संसद भवन। तो हमने बोला बनाओ कोई बात नहीं, लेकिन सिक्का रखने का विधि है ना, आप भूल गए हैं, तो सिक्का हम आपको देंगे। तो इस सिक्का हमने लोगों से बोला तो 2450 किलो बर्तन आए। अभी तो करीब 10,000 किलो बर्तन लोगों ने गांव में इकट्ठा करके रखा है। हमने बोला अभी अभी बस करो, अभी नहीं चाहिए, इतना काफी है। इसमें से सिक्का बना है जो उसमें देने वाले दलित भी है, आदिवासी भी है, ओबीसी भी है। हमने बोला जो भी इंसान मानता है कि देश छुआछूत मुक्त होना चाहिए वो सभी इसमें जुड़ जाओ। साथ में हमने बोला कि हम पार्लियामेंट को चंदा भी देंगे, जो आमतौर पे नहीं होता है कि लोग चंदा देंगे अपने पार्लियामेंट में, क्योंकि दो है कि हम दलित का नाम पे एक, एक थप्पा लगाया है कि दलित यानी मांगने वाले लोग।
हम्म।
हमने बोला हम मांगने वाले नहीं हैं, हम दाता है, देने वाले हैं। तो हमने बोला लोगों को कि आपके घर में एक इंसान है तो एक रुपया दो, दो है तो दो रुपया दो। तो ये अपील लोगों ने स्वीकार कर लिया और आज हमारे पास 20 लाख से ज़्यादा सिक्के आ गए, जो दो, दो ट्रक भरे भर के आए हम यहाँ पे। और कई जगह तो दूसरी जाति के जो थे, राजस्थान में मुझे कम से कम 3 जगह पे राजपूत मिले, उन्होंने चंदा दिया इसके लिए। और एक खाना जहाँ <coughs> भोज हुआ था वहाँ वो लोग हाजिर थे। वो बोलता है कि भैया हम मानते हैं कि देश छुआछूत मुक्त होना चाहिए, तो इसमें मुसलमान भी है, ईसाई भी है और सभी धर्मों के लोग हैं।
हम्म,
तो हमारा कोई कभी किसी से टकराव नहीं हुआ और लोगों ने इतना प्यार दिया। ये इसमें कोई फंडिंग कहाँ से नहीं आया, पूरा यात्रा है और लोगों के पैसे से ही चला है। किसने 15 रुपया दिया, किसने 20 रुपया दिया। राजस्थान के गांव में से हमें 55,000 डोनेशन मिला एक ही प्रोग्राम में। तो 3 गांव हम गए तो 1 लाख रुपया मिला। तो ऐसे लोगों के चंदे से यात्रा निकलती है और देने के लिए आते सरकार को, फिर भी सरकार को प्रॉब्लम हो जाती है पैसा लाने से, क्योंकि वो, वो शायद वो मानते हैं कि हम सिर्फ देने वाले हैं, लेने वाले नहीं। यात्रा शुरू हुई उसके करीब 1 महीने पहले इन्फॉर्म किया था कि यात्रा आने वाली है, आप हमें समय दो।
ज़रूरी नहीं कि हम दिल्ली आए, आप प्रतिनिधिमंडल भेज सकते हो लेने के लिए, तो हमें मंजूर है। <coughs> कल यहाँ के डीजीपी साहब मुझे बता रहे थे कि बाजू में कोई सेंटर है बड़ा जहाँ से ये जो एयर शो होता है इंडिपेंडेंस डे का, वो कंट्रोल होता है, तो बहुत सेंसिटिव एरिया है। तो मैंने बोला हम तो दिल्ली से 120 किलोमीटर दूर हैं और आप भी आ सकते हो ना, ऐसा हमने कहाँ बोला कि हमको दिल्ली आके देना है, बराबर। तो सवाल यह है कि आप लेना चाहते हो कि नहीं। लेकिन ये सिक्के पे जो सवाल हमने लिखा है अंग्रेजी और हिंदी में, छुआछूत मुक्त भारत का उन्नीस सौ सैंतालीस का सपना दो हज़ार सैंतालीस में साकार होगा कि नहीं। पिछले 40 साल में छब्बीस हजार से ज़्यादा दलितों की हत्या हुई है, पचपन हजार पाँच सौ से ज़्यादा दलित महिलाओं पे बलात्कार हुआ है और साढ़े बारह लाख से ज़्यादा केस एट्रोसिटी के पुलिस स्टेशन में दर्ज हुए हैं। हर साल बढ़ता जा रहा है, तो इसको क्या विकास बोलेंगे? और जहां पचहत्तर साल के बाद भी छुआछूत है तो वो आज़ादी का मतलब क्या है, वो भी हमें समझना है।
मैं इस समय अंबेडकर भवन दिल्ली में हूँ, जहाँ हमारा कार्यक्रम होना था और अभी वर्तमान में यहाँ पे छुआछूत मुक्त भारत अभियान की सभा चल रही है, जहाँ पर ये छुआछूत मुक्त भारत यात्रा निकली थी, उसका समापन कार्यक्रम रखा गया था। लेकिन दिल्ली पुलिस ने और इस देश की सरकार ने हमारी यात्रा को जो बॉर्डर पर रोक के रखा है, तो तमाम देश के साथी, देश भर के लगभग सत्रह राज्यों के साथी यहाँ पे पहुंच चुके हैं। दो हज़ार से ज्यादा लोग अभी तक पहुंचे हैं। बाकी अलग-अलग पुलिस ने लोगों को रोक के रखा है। जालौन की बस को लोगों ने वहाँ पे रोक दिया है। यहाँ पे स्टेशन पे हमारे इलाहाबाद के साथियों को रोक के रखा है। तो अलग-अलग एक हजार से ज्यादा पंजाब के साथियों को रोक के रखा है। तो हम कोई प्रोटेस्ट नहीं कर रहे, हम लोग कोई ऐसा आंदोलन नहीं कर रहे, हम कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं तोड़ रहे, हम कोई संवैधानिक मूल्यों का उल्लंघन नहीं कर रहे। हम तो कंट्रीब्यूट करने आए हैं। इक्कीस लाख लोगों ने जो सिक्का दिया, उस देश की संसद निर्माण में वो सिक्का देने के लिए आए। उस, उस देश की संसद में भारत के संविधान के रचयिता बाबा साहब अम्बेडकर बुद्धा के चित्र का जो एक सिक्का है, समानता का सिक्का जिसको हम कह रहे हैं, जिसका सवाल लिखा है, उसको देने के लिए आए। बहुत शांतिपूर्ण तरीके से हम आज सभा करने आए थे। देश में अलग-अलग जहाँ पे भी मैसेज जा रहा है सोशल मीडिया के माध्यम से, वो लोग हमें देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं। वो लोग बहुत गुस्से में हैं और वो कह रहे हैं कि हम आने वाले समय में और प्रतिरोध करके इसका जवाब देंगे, क्योंकि ये हमारा अपमान है और हम इस अपमान को ऐसे नहीं सहेंगे। देश के दलितों को सरकार क्या समझ रखी है, देश के दलितों ने सरकार हम लोगों को क्या समझ रहा है। हम बाबा साहब के सिपाही हैं, समानता की बात करते हैं। संविधान ने हमें जो समता, स्वतंत्रता, बंधुता बात की, हम उन्हीं सिद्धांत की बात कर रहे हैं। आजादी का अमृत महोत्सव के हम भी सहभागी हैं, लेकिन उस अमृत महोत्सव को हम कैसे माने जब हमें शांतिपूर्ण तरीके से दिल्ली में आने नहीं दिया जा रहा है, शांतिपूर्ण तरीके से हम अपना संदेश लेकर के आए, बाबा साहब का सिक्का हमारे साथ है, बाबा साहब की फोटो हमारे साथ है, हम बाबा साहब के बनाए हुए अंबेडकर भवन में आना चाहते हैं जिसकी नींव बाबा साहब ने रखी, हमें वहां भी नहीं जाने, जाने दिया जा रहा। तो पूरे देश के दलितों में इसको लेकर के बहुत गुस्सा है।
दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि हर भारत का नागरिक अपने देश को अपने ढंग से महसूस करता है, चाहे वो दलित हो, आदिवासी हो, पिछड़ा हो, मुसलमान हो, किसी भी संप्रदाय या समुदाय का व्यक्ति हो, वह अपने देश से मोहब्बत अपने ढंग से करता है। और शायद यह बात सरकारों को समझ नहीं आती है, इसीलिए वह देशभक्ति को एक ढंग से, एक तरफा ढंग से देखने की, दिखाने की कोशिश करते हैं। ये जो तमाम इस तरह की यात्राएं होती हैं, यह बताती हैं कि जनता में जो सृजन शक्ति है, जो क्रिएटिविटी है, वह इतनी ज़बरदस्त है कि चाहे वो सोसाइटी पे हमला करने वाले लोग हों या फिर कोर्ट से अपनी फाइल को भगाकर ले जाने वाले लोग हों, उन सब पर जनता की क्रिएटिविटी, जनता का देश पर विश्वास हमेशा भारी रहता है। और शायद इसी विश्वास के साथ हम हमेशा आपसे बातचीत करते हैं। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए NewsClick खोज खबर। शुक्रिया।